सभी वृश्चिक राशि के दोस्तों, आज की ये जो वीडियो है बुध ग्रह को समर्पित है। बुध जो कि बुद्धि के कारक हैं, बुध जो हमारा बौद्धिक स्तर डिसाइड करते हैं, जो बौद्धिक कार्य भी कराते हैं बड़े स्तर के, जिनमें कंसल्टेशन बहुत ज़्यादा मैटर करता है, किसी को सलाह देना ये बहुत मैटर करता है। बुध ग्रह एक बड़ा सुलझा हुआ ग्रह है, फास्ट मूविंग ग्रह है। हमारे जीवन में जो भी हमें देता है, चाहे शुभ या अशुभ, बहुत फास्ट गति से देता है। और बुध जैसा ग्रह अगर कुंडली में बलवान हो जाए तो ये हमारे जीवन को एक नई दिशा और दशा देने का भी काम करता है। बुध एक ऐसा ग्रह है जो शुभ के साथ शुभ और अशुभ के साथ अशुभ फल प्रदान कर देता है। बुध के मित्र ग्रह हैं सूर्य, जिन बुध के मित्र हैं देवगुरु बृहस्पति भी हैं, उनके साथ वो मित्रता का व्यवहार रखता है बुध। और विशेषतः दो इसके सबसे ज़्यादा प्रिय मित्र हैं, एक है शनि और दूसरा है शुक्र ग्रह। इसके साथ इन दो ग्रहों के साथ विशेष लगाव है। तो अब यहाँ पर बुध देव का जो गोचर है 18 दिनों के लिए, जैसा आपने थंबनेल में पढ़ा, वो गोचर हो रहा है कन्या राशि में। कन्या वो राशि है जो खुद बुध की है, यानी कि अपने ही घर में स्वयं राशि के होने जा रहे हैं। और इसलिए मैंने बहुत पहले से वीडियो को आपके लिए पोस्ट किया है ताकि आप समझ सकें, अपलोड किया है और इंडिविजुअली हर एक राशि के बारे में मैं बात कर रहा हूं। अभी आपके सामने डिस्प्ले में वृश्चिक राशि आ चुकी है और इसी राशि के विषय में चर्चा होगी, इसलिए पूरा और अंत तक सुनना है। अगर चैनल पर आप नए हैं और आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें, बेल आइकन के बटन को भी दबाएं ताकि जल्दी से आप तक नोटिफिकेशन जाए और आप वीडियो को जल्दी सुन सकें। और हमारे फेसबुक इंस्टाग्राम से भी जुड़ें, वहाँ भी मैं बहुत सारी आपके लिए वीडियोस अपलोड करता हूँ। अब दोस्तों, बुध ग्रह का परिवर्तन कन्या में अपने घर में और साथ में सूर्य का भी बुध के साथ में रहना फर्स्ट 17 डेज october मंथ में, उसके बाद सूर्य नीच के हो जाएंगे 18 अक्टूबर से। अब इस सूर्य बुध का एक तो बुधादित्य राजयोग भी बनेगा और साथ में वृश्चिक राशि के स्वामी मंगल जो हैं उनके मित्र भी हैं। और कौन मित्र हैं? मित्र हैं सूर्य।
और मंगल के बुध शत्रु हैं। तो अब ऐसी स्थिति में जो डिपार्टमेंट आ जाता है बुध ग्रह के पास, आप डिस्प्ले कुंडली के माध्यम से समझ सकते हैं कि जहां 8 नंबर लिखा हुआ है वो है आपकी राशि, और वो जो बॉक्स बनाए खाना वो है आपका मान सम्मान यश वैभव उपलब्धि का घर। और जहां पर लिखा हुआ है 6 नंबर वो है कन्या राशि, और वो घर है खुद बुध का, क्योंकि कन्या राशि के स्वामी होते हैं, और वो जो खाना है वो है प्रॉफिट का, लाभ का। यहां से हम लाभ देखते हैं, यहां से हम विदेश भी देखते हैं, यहां से हम मांगलिक कार्यक्रम भी देखते हैं। और जहां पर आपको 3 नंबर लिखा दिखाई दे रहा है वो है आयु का घर, उस बॉक्स को बोलते हैं अष्टम भाव। इसलिए वृश्चिक राशि वालों के लिए बुध के पास आयु की जिम्मेदारी आ जाती है और बुध जल्दी आयु का प्रतिनिधित्व करते हैं, तो ये मृत्युतुल्य कष्ट भी जल्दी दे देते हैं। अब ऐसी स्थिति में बुध, जो कि आपकी जन्म पत्रिका में एक बहुत महत्वपूर्ण रोल में है, एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका में है, क्योंकि अष्टमेश हैं और साथ में लाभेश हैं और लाभ पर बैठे हैं, सूर्य बुधादित्य राजयोग बना हुआ है और सूर्य के पास जिम्मेदारी है इस कर्म भाव की, जहां पर 5 नंबर लिखा है, तो कर्मेश सूर्य लाभ पर है। लाभ की स्थिति को बहुत ही मजबूती प्रदान करेंगे, ये मैं आपसे कहना चाहता हूं। तो अब मैं विषय को आगे बढ़ा रहा हूं, ध्यान से सुनना। बुध का काम है लेखन का, संपादन का, कंसल्टेशन का, पत्रकारिता का और वकालत का, जुडिशरी का, आईटी से रिलेटेड काम है, विद्या रिलेटेड जितने भी काम हैं वो सारे बुध के हैं। जितने स्पोक्स पर्सन हैं ये सारे बुध से देखे जाते हैं, क्योंकि वाणी बुध के पास है और स्पष्ट वाणी और अच्छी वाणी तभी हो सकती है यदि आपके कुंडली में बुध बलवान होगा। फल ये कहता है कि लाभ स्थान में बुध ग्रह का रहना ये दर्शाता है कि आप उच्च प्रतिष्ठित लोगों से युक्त रहेंगे। इन 18 दिनों में उच्च लोगों के माध्यम से लाभ प्राप्त होगा, क्योंकि लाभ में बैठा हुआ ग्रह लाभ अवश्य देता है। और यहाँ तो सूर्य बुधादित्य राजयोग भी बना हुआ है, यानी कि कर्मेश और लाभेश दोनों इकट्ठे हो गए। ये योग बड़ा अच्छा होता है। इसके अलावा आपको चिकित्सा के क्षेत्र में विशेष लाभ प्राप्त होगा, आपको अकाउंट्स के क्षेत्र में विशेष लाभ प्राप्त होगा, आपको साहित्यिक जो कार्य हैं इनमें विशेष लाभ प्राप्त होगा। थोड़ा सा सूर्य की दृष्टि उच्च विद्या के घर में आ जाने से एजुकेशन में थोड़ा बाधा उत्पन्न होती है, मतलब स्ट्रगल होता है, फिर उसके बाद रिजल्ट मिलता है। बट ये अठारह दिन का टाइम पीरियड है तो इसलिए इसको मैं बहुत ज़्यादा यहाँ पर काउंट नहीं करूँगा। हाँ, ये बोलूँगा कि जैसा मैंने भी आपको बोला, बौद्धिक स्तर के कार्य वो आपके लिए अच्छे रहेंगे। प्रकाशन अध्यापन से रिलेटेड अगर आपका कोई पैसा फंसा हुआ है, व्यक्ति नहीं दे रहा है, आपको गोली दे रहा है, तो वो सब चीज़ें यहाँ पर मुझे ज़रूर पॉजिटिव होती हुई नज़र आ रही हैं, ये मैं आपसे कहना चाहूँगा। इसके अलावा कुछ अकस्मात धन लाभ की जो संभावनाएं हैं वो भी बनेंगी और उसका कारण होगा सूर्य बुधादित्य राजयोग और कर्मेश का और लाभेश का इकट्ठा होना। आपको अपनी संतान में से लाभ प्राप्त होगा और संतान में भी विशेष रूप से पुत्री से, कन्या से। अगर आपकी कन्या संतान है तो उससे, उससे भी, उसके भी माध्यम से आपको कुछ विशेष लाभ प्राप्त होते हुए नजर आ रहे हैं। इसके अलावा आपको स्त्री में, स्त्री पक्ष से अगर आपका व्यापारिक पार्टनर स्त्री है या फिर आप शादीशुदा हैं तो आपको अपनी पत्नी के माध्यम से लाभ प्राप्त होगा और वाहन, ज़मीन, सुख इत्यादि से संबंधित आप क्रय विक्रय कर सकते हैं, क्योंकि इस घर में शनि महाराज शश राजयोग बना करके बैठे हुए हैं, तो ये स्थिति आपके लिए अच्छी रहेगी, लाभप्रद रहेगी। शनि बुध के मित्र भी हैं, इसलिए ये कहा जा सकता है। अब यहाँ पर गर्भवती महिलाएं थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ये मैं आपको विशेष रूप से आगाह करना चाहता हूँ। आपको बहुत केयरफुली काम करना है, क्योंकि शनि का और राहु का एक पाप कर्तरी दोष आपके पंचम भाव गर्भ के दोनों तरफ बना हुआ है, यानी कि जहां बारह नंबर लिखा है, और सामने से स्पष्ट रूप में बुध की मीन राशि पर नीच राशि के ऊपर दृष्टि भी आ रही है। तो इन सब चीज़ों का ख्याल रखते हुए आपको चलना चाहिए। दोस्तों ये है आपका फल। यदि आप भी कुंडली बनवाना, दिखवाना, पूजा पाठ या व्रत लेना चाहते हैं तो हमें संपर्क कर सकते हैं। आगामी कार्यक्रम में आपके बीच में उपस्थित होऊंगा। अभी आपसे ज़्यादा चाहता हूँ। नमस्कार।